हेलो एवरीवन, आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है biotechnology principles and processes part three and this video is presented to you by W W W dot exam hai dot com. तो जो टॉपिक्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे वो है cloning vector and properties of a good host. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे cloning vector. So cloning vector होता क्या है, जैसे कि हमने अपनी प्रीवियस Videos में पढ़ा है कि Cloning vector वो वेक्टर्स होते हैं जिसके अंदर हम कोई भी DNA ऑफ इंटरेस्ट जो हमें चाहिए, जो हमें क्लोन करना है, जिसे हम उसको इंसर्ट करते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि एक प्लाज्मिड सबसे कॉमन Cloning vector यूज़ होता है। प्लाज्मिड का प्लाज्मिड सर्कुलर होता है साइज में, और इसके अंदर हमें कोई भी DNA ऑफ इंटरेस्ट, मान लीजिए कि ये ह्यूमन जीनोम से हमें बहुत सारे फ्रेगमेंट मिले हैं DNA के, तो अगर हमारा इंटरेस्ट सिर्फ एक फ्रेगमेंट में, जैसे मान लीजिए हमें ये DNA है जो आ, हमें क्लोन करना है, हमें इंटीग्रेट करना है, तो हम पहले तो इसको प्यूरिफाई करेंगे, जिसको जो प्यूरिफिकेशन प्रोसेस है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, हम इसके बारे में प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो हम इधर लगाएंगे कट रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की यूज हेल्प से। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की स्पेसिफिक साइट्स होती हैं, तो वो स्पेसिफिक साइट हमें प्लाज्मिड में मिल जाएगी ईजिली, और फिर हम यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट लगाएंगे, और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को मॉलिक्यूलर सीजर भी कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक पर्टिकुलर एरिया वेकेंट हो जाएगा इस तरीके से, और ये पर्टिकुलर एरिया में फिर हम अपना DNA ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट कर सकते हैं। और उसके बाद फर्दर जब ये रेप्लिकेट होगा तो ये एक से दो प्लाज्मिड बनाएगा, दो से चार प्लाज्मिड बनाएगा, और फर्दर सो ऑन ये प्रोसेस चलता रहेगा। तो इस वेक्टर के अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि ये खुद से रेप्लिकेट हो सके, इसलिए it should have the ability to replicate autonomously in an appropriate host cell. एक पर्टिकुलर host cell के अंदर जब हम इसको इंसर्ट करेंगे, अब ये तो हो गया क्लोन्ड प्लाज्मिड है हमारे पास, तो अब ये क्लोन्ड प्लाज्मिड है, अगर हम इसको किसी पर्टिकुलर होस्ट के अंदर इंसर्ट करते हैं तो इसके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि ये खुद से रेप्लिकेट कर सके। अब मान लीजिए मैं अगर इसको लेके किसी होस्ट के अंदर इंसर्ट करती हूँ, जैसे E.coli के अंदर मैंने इसको इंसर्ट किया, ये E.coli है, ये प्लाज्मिड है, ये E.coli का खुद का क्रोमोसोम है। अब ये E.coli जब डिवाइड करेगा तो इसमें बाइनरी फिशन होगा, तो ये एक से दो डॉटर सेल बनाएगा। तो जब ये एक से दो डॉटर सेल बनाएगा तो इसके अंदर प्लाज्मिड और ये इसका खुद का जो क्रोमोसोम है वो जाना चाहिए। तो खुद का क्रोमोसोम तो खैर ये अपने नेचुरल प्रोसेस से चला जाएगा। अगर ये प्लाज्मिड के अंदर एबिलिटी है, ये खुद से रेप्लिकेट कर सकता है, तो ये खुद से रेप्लिकेट करके दो क्लोन्ड प्लाज्मिड बनाएगा जो कि आगे फर्दर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और फर्दर जब ये मैच्योर होके ये डिवाइड करेंगे तो इनके अंदर भी वो प्लाज्मिड एंटर कर जाएँगे। और इस तरीके से हमें बहुत से ऐसे E.coli मिल जाएँगे जिसके अंदर हमें हमारे क्लोन्ड प्लाज्मिड हैं। ओके, तो हम फिर इसको एक्सपेरिमेंटली इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो अब एक गुड वेक्टर बनने के लिए क्या-क्या properties होनी चाहिए? सबसे पहले प्रॉपर्टी तो यही होनी चाहिए कि इसके अंदर autonomously रेप्लिकेट करने की एबिलिटी होनी चाहिए। इसके अंदर origin ऑफ replication होना चाहिए, origin ऑफ DNA replication, जिसे हम ओराई से भी डिनोट करते हैं। तो ये एक ऐसा सीक्वेंस होता है जो कि खुद से रेप्लिकेट स्टार्ट, replication स्टार्ट कर देता है और साथ में जो हमने DNA इसमें क्लोन किया है, जो हमने DNA इसमें इंसर्ट किया है, उसको भी ये अपने साथ रेप्लिकेट कर लेता है, उसके भी ये हाई कॉपी नंबर बढ़ा देता है। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल स्मॉल जीनोम जो कि मोस्टली यूज़ होते हैं वेक्टर में, वो है प्लाज्मिड, फाजेस एंड वायरसेस। ओके, तो ये तीन जो हैं जो सबसे कॉमन यूज़ होते हैं, प्लाज्मिड उनसे सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने वाला वेक्टर है। तो प्लाज्मिड के हमारे पास दो एग्जाम्पल है, pBR322 and PUC18, जो कि आइडियल वेक्टर्स हैं। Okay, a vector should be ideal in less than 10 KB। इसका साइज कम होना चाहिए लेस देन 10 के बी, क्योंकि जब हम प्यूरिफिकेशन प्रोसेस करते हैं, जब हम किसी DNA ऑफ इंटरेस्ट को हम आइसोलेट करते हैं, तो हम प्यूरिफिकेशन प्रोसेस करते हैं, तो उस प्यूरिफिकेशन प्रोसेस में वो DNA काफ़ी पार्ट्स में टूट चुका होता है, ब्रेक हो चुका होता है। तो इसलिए जो हमें वेक्टर चाहिए वो हम बहुत ही छोटे साइज़ का यूज़ करेंगे, जिससे कि हम छोटा DNA इसमें, छोटे DNA का फ्रेगमेंट इसमें इंसर्ट कर सकें। ये वेक्टर इजी टू आइसोलेट होना चाहिए, क्योंकि DNA का प्यूरिफिकेशन हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रोसेस है, और अगर वेक्टर का प्यूरिफिकेशन भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रोसेस होगा तो एक्सपेरिमेंट पूरी तरीके से कामयाब नहीं हो पाएगा। तो वेक्टर ऐसा होना चाहिए कि at least vector easy to isolate होना चाहिए। It should be easy to introduce into the host cell. Host cell के एनवायरनमेंट को ये इजीली अडॉप्ट कर लेना चाहिए, उसके एनवायरनमेंट को, जिसके अंदर ये अपनी replication प्रोसेस इजीली कर सके। सूटेबल वेक्टर होना, सूटेबल मार्कर जीन होना चाहिए किसी वेक्टर के अंदर, जिससे कि हम डिटेक्ट कर सके ट्रांसफॉर्म्ड होस्ट सेल को। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि pBR322 का ये डायग्राम है और इसके अंदर दो सूटेबल मार्कर है, ampicillin and tetracycline resistance genes. Okay, तो ये जो सूटेबल मार्कर है इसमें यूनिक टारगेट साइट्स हैं, रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं, जैसे ये देखिए Eco R one, Hind three, Eco R V, Bam H one and Sal one. तो ये रेस्ट्रिक्शन, ये जो है सब रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हैं, ये सारे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हैं।
ओके, और जो ये पॉइंट किया हुआ है प्लाज्मिड के ऊपर, ये ये इसकी साइट्स हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की, कि ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आके यहाँ कट लगाएगा, ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आके यहाँ कट लगाएगा, इस तरीके से। तो ये यूनिक टारगेट साइट्स हैं और ये भी एक प्रॉपर्टी है आइडियल वेक्टर की कि यूनिक टारगेट साइट होनी चाहिए किसी भी वेक्टर के अंदर, क्योंकि अगर मान लीजिए कि ये वेक्टर है हमारे पास और हमने कोई DNA ऑफ इंटरेस्ट इसमें इंसर्ट करना है, ठीक है, ये DNA हमें इसमें इंसर्ट करना है और हमने कोई रेस्ट्रिक्शन एंजाइम इस पे, अ, हमने कोई रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से इसको ट्रीट किया, तो अगर वो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यहाँ पे भी कट लगाएगा, यहाँ पे भी कट लगाएगा, यहाँ पे भी कट लगाएगा, अगर वो सब जगह कट लगाएगा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, तो हम DNA ऑफ इंटरेस्ट हम कहाँ पे इंसर्ट हो पाएगा, किस साइड पे हो पाएगा, कोई स्पेसिफिक नहीं है। हम उसको पता कैसे लगाएंगे, वो भी स्पेसिफिक नहीं है कि ये प्लाज्मिड क्लोन्ड हो चुका है, हम कैसे पता लगाएंगे, वो भी स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। तो इसलिए जो यूनिक टारगेट साइट होती है वो, इसका मतलब ये है कि ये जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है इसका जो पर्टिकुलर, अ, टारगेट साइट है वो यही है और कहीं नहीं है पूरे प्लाज्मिड में, ठीक है। तो अब यहाँ से कट लगाया, इसको यहाँ से हटा दिया और यहाँ पे हमने अपना DNA ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट कर दिया। अब जब हमने हमारा DNA ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट कर दिया तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये जो प्लाज्मिड है इसके अंदर ये क्लोनिंग हो चुकी है। अब अगर हम ध्यान से देखें कि यहाँ ये selectable marker है टेट्रासाइक्लिन, और इस टेट्रासाइक्लिन की जीन को हमने निकाल के ही अपना DNA ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे इंसर्ट किया है। अब अगर हम इस प्लाज्मिड को किसी, इस प्लाज्मिड का जो कल्चर है इसको हम थोड़ा सा लेके अगर कोई ऐसी, अ, टेट्रासाइक्लिन, अ, एंटीबायोटिक वाले मीडियम में डालें, जैसे मान लीजिए अगर ये एक प्लेट है और इसमें पूरे पे टेट्रासाइक्लिन है, ठीक है, और अगर हम इसमें इसको डालेंगे तो ये ग्रो नहीं करेगा। वहीं हम अगर ये टेट्रासाइक्लिन वाले एंटीबायोटिक में तो ये नहीं ग्रो करेगा, लेकिन एम्फिसिलिन वाले में ये ग्रो करेगा। उसका रीज़न क्या है? इसमें ग्रो नहीं करेगा, इसमें ग्रो करेगा, क्योंकि एम-, इधर एम्फिसिलिन की जीन में कोई कट नहीं है, पर टेट्रासाइक्लिन की जीन में कट लग चुका है। तो अब ये टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक को रेजिस्टेंट नहीं कर पाएगा, पर एम्फिसिलिन एंटीबायोटिक को ये रेजिस्टेंट करने की एबिलिटी है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये ट्रांसफॉर्म्ड हो चुका है, ये क्लोन्ड हो चुका है। अब हम यहाँ से इसको लेके आगे फर्दर प्यूरिफाई इसे करेंगे।
ठीक है, तो ये हुआ। अच्छा, अब इसमें आप देखेंगे ओराई, origin ऑफ replication, तो एक प्लाज्मिड के अंदर origin ऑफ replication भी होना चाहिए जिससे कि ये खुद से रेप्लिकेट कर सके। तो selectable marker होना चाहिए, origin ऑफ replication होना चाहिए जिससे कि खुद से रेप्लिकेट कर सके। इसके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए कि जब भी हम कोई DNA ऑफ इंटरेस्ट इसमें इंसर्ट करें तो वो उसको अपने आप इंटीग्रेट कर ले, उसको अपने आप ही replication प्रोसीजर में, अ, अपने साथ ले ले। उसकी यूनिक टारगेट साइट होनी चाहिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की, उसमें selectable marker होने चाहिए। ठीक है, तो ये बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं जो कि एक सूटेबल वेक्टर, अ, बनाते हैं। और ऐसा ही एक दूसरा एग्जाम्पल है P U C eighteen nineteen. तो जो सबसे कॉमन यूज़ होता है वो प्लाज्मिड वेक्टर यूज़ होता है। प्लाज्मिड अब क्या होता है, प्लाज्मिड जो है किसी, जैसे कोई बैक्टीरिया हमने लिया, इसके अंदर ये है प्लाज्मिड और ये है इसका क्रोमोसोम। तो ये क्या हुआ, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल DNA है, तो ये भी DNA पर यह है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल DNA. ये सर्कुलर ही होता है साइज में और ये इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेट करता है, इसका इससे कोई लिंक नहीं होता, इसका इससे कोई लिंक नहीं होता, ये इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेट करता है, सर्कुलर होता है। अगर ये इंडिपेंडेंट नहीं होता है, अगर ये इसमें इंटीग्रेटेड होता है तो उस केस में, बैक्टीरियल क्रोमोसोम में अगर प्लाज्मिड इंटीग्रेटेड होता है तो उस केस में हम इसे कहेंगे एपिसोम। क्या कहेंगे, episome. Plasmid varies in size, इसके अलग-अलग साइज होते हैं, वन के बी से लेके टू फिफ्टी के बी तक होते हैं। इसमें selectable marker होते हैं tetracycline ampicillin resistant gene P B R three twenty two में, जैसे मैंने पहले डिस्कस किया था। recognition साइट्स होती हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए, ट्वेल्व डिफरेंट साइट्स होती हैं, within the tetracycline and ampicillin, तो ये भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर मान लीजिए कि ये रेस्ट्रिक्शन साइट टेट्रासाइक्लिन और एम्पीसिलिन में ना होके कहीं और हुई और कहीं और DNA इंसर्ट हो गया, जैसे मान लीजिए यहाँ DNA इंसर्ट हो गया, तो हम कैसे पता लगाएंगे कि DNA इसमें इंसर्ट हो चुका है? ये तो कोई, अ, मार्कर नहीं है, ये कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से हम कुछ पता लगा सकें। तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसके रेस्ट्रिक्शन साइट्स ही ऐसी जगह हैं जहाँ पे सिलेक्ट, जो selectable marker है। ठीक है, origin ऑफ replication ओराई, इसका स्मॉल साइज होता है 4.4 के बी और हाई कॉपी नंबर है 15 कॉपी पर सेल। और दूसरा एग्जाम्पल है आइडियल प्लाज्मिड का P U C eighteen nineteen. Okay okay, bacteriophage vector एक दूसरा वेक्टर है, तो ये भी एक तरीके का वेक्टर है, प्लाज्मिड से अलग है। तो ये जो वेक्टर होता है Bacteriophage, ये एक्चुअल में होते हैं वायरसेस।
जो कि बैक्टीरिया पे अटैक करते हैं। बैक्टीरिया की वॉल को ख़त्म करके ये उसमें एंटर करके बैक्टीरिया की पूरी आ, क्या बोलते हैं, पूरी मशीनरी को, पूरी अंदर की मशीनरी को हाईजैक करके ये अपनी साइकिल उसमें चलाते हैं, अपनी प्रोजेनीज बनाते हैं और अपनी लाइफ साइकिल उसमें पूरी करते हैं। तो तो Bacteriophage वो वायरसेस होते हैं जो कि अपना DNA बैक्टीरिया के क्रोमोसोम, बैक्टीरिया के प्लाज्मिड के अंदर इंसर्ट कर देते हैं और फिर अपनी पूरी लाइफ साइकिल उसमें चलाते हैं, अपने पूरे प्रोजेनीज उसमें बनाते हैं। तो ये एक डायग्राम है Bacteriophage का, इसके हेड, कॉलर, नेक, टेल सब कुछ होता है इसका। ओके, तो अगर लाइसोजेनिक साइकिल होती है तो इसका मतलब ये है कि फाज का क्रोमोसोम इंटीग्रेट हो जाता है बैक्टीरिया के क्रोमोसोम में और मल्टीप्लाई करना शुरू कर देता है। अब जैसे यहाँ एक एग्जांपल में देखेंगे हम यहाँ, ठीक है, ये है एक आ, फाज का DNA, ओके, Bacteriophage का DNA, और ये है रिप्लेसेबल रीजन, यानी कि ये रीजन वो है जहाँ हमें अपना DNA ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट करना है। तो सबसे पहले हम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की हेल्प से इस एरिया को निकाल फेंकेंगे, यहाँ से इसको निकाल दिया। अब हम जो भी DNA हमारा इंटरेस्ट का है उसको हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और DNA लाइगेज की हेल्प से हम इस साइट्स को सील कर देंगे। उसके बाद हम इसे पैक कर देंगे Bacteriophage के अंदर, ठीक है। अब इसको जब Bacteriophage के अंदर हमने पैक कर दिया तो बैक्टीरिया के डी Bacteriophage के DNA में ये इंसर्ट हो चुका है जो हमारा DNA ऑफ इंटरेस्ट है। अब इस बैक्टीरिया को हम इन्फेक्ट कराएंगे E.coli. E.coli पे जब ये इन्फेक्ट करता है तो ये अपना DNA E.coli के DNA के अंदर इंटीग्रेट कर देता है और अब जो है इसके DNA के साथ और E.coli DNA के साथ जो टारगेट DNA है वो भी इंटीग्रेट हो चुका है। और फर्दर फिर हम इसे मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे और मल्टीप्लिकेशन होने के बाद हमें बहुत सारा ऐसा कल्चर मिल जाएगा जिसके अंदर क्लोन्ड DNA प्रेजेंट है। तो जो सबसे कॉमनली यूज होते हैं Bacteriophage वो है lambda phage and M thirteen phage. तो ये जो एग्जाम्पल लिया था हमने वो lambda फाज का लिया था, ठीक है। ओके, ये बहुत ही एफिशिएंट प्रोसेस है क्योंकि इसमें हम थोड़ा सा लार्ज DNA फ्रेगमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं अब ओवर 24 के बी, जबकि प्लाज्मिड में हम 15 के बी तक ही इंसर्ट कर सकते थे। और ये इजी है स्क्रीनिंग और आइडेंटिफिकेशन के लिए। ओके, इसका स्क्रीनिंग हम बहुत ही इजी तरीके से कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आता है property of a good host. तो एक good host क्या होता है? सबसे पहले होस्ट वो होता है जिसके अंदर जो क्लोन्ड वेक्टर है हम इंसर्ट करेंगे और फर्दर उसको हम जो फर्दर उस क्लोन्ड वेक्टर को रेप्लिकेट करेगा और replication में हेल्प करेगा। ओके, तो good host वो होता है जो कि इजी टू transform हो और replication को सपोर्ट करे recombinant DNA के, मतलब प्लाज्मिड और DNA ऑफ इंटरेस्ट, एक प्लाज्मिड और एक DNA ऑफ इंटरेस्ट मिला के recombinant DNA बन जाता है। और ये जो recombinant DNA है इसको सपोर्ट, इसके replication को ये होस्ट सपोर्ट करना चाहिए। ये फ्री होना चाहिए ऐसे एलिमेंट से जो कि इंटरफेयर करते हैं replication को। ओके, तो जो सबसे कॉमन और आइडियल होस्ट यूज़ होता है DNA क्लोनिंग में वो है E.coli बैक्टीरिया, जो कि बैक्टीरिया है। ये बहुत ही ईजीली है, ईजी है आइसोलेट करने के लिए और इनिशियली क्लोनिंग एक्सपेरिमेंट में हम E.coli ही यूज़ करते हैं और जो सबसे कॉमन strain E.coli का यूज़ होता है वो है K12। ओके, तो ये है property of a good host. Thank you for watching this video. Subscribe Exam Hai on YouTube, like our videos and please do comment. Thank you.